Hello everyone, welcome back to our channel useful tips. अगर आपको भी प्लांट्स लगाना पसंद है तो आपने भी अपने प्लांट्स पर कई तरह के इंसेक्ट्स का infestation देखा होगा और उन्हीं में से एक है ये चींटियाँ। ये चींटियाँ जब आपके पॉट के अंदर अपना घर बना लेते हैं तो ये धीरे-धीरे पॉट की जो मिट्टी होती है उसे बाहर निकाल देते हैं और ख़ुद मिट्टी के अंदर भी बहुत सारी गैपिंग बना देते हैं, जिससे जब हम पौधे को पानी देते हैं तो सारा पानी एक साथ नीचे निकल आता है, पौधे की जो मिट्टी होती है उसको नमी नहीं मिल पाती है और पौधा भी धीरे-धीरे करके आपका सूखने लग जाता है। अगर ये चींटियाँ आपके प्लांट के ऊपर पोर्शन पे लग जाती हैं तो ये कई तरह के इंसेक्ट्स को प्रोटेक्शन देती है, जैसे एफिड्स हैं, मिली बग्स हैं और कई तरह के और इंसेक्ट्स को भी। तो इसलिए ज़रूरी है कि इन चींटियों को भी हम अपने प्लांट से दूर रखें। तो अभी आप देख सकते हैं कि इस मिर्च के पौधे पे ऊपर की साइड को काफ़ी सारी चींटियाँ लगी हुई हैं, जिसका रीज़न है ये ग्रीन कलर के एफिड्स, क्योंकि ये प्लांट सैप सक करके हनी ड्यू रिलीज़ करते हैं जो कि Ants का फेवरेट फूड है। तो इस तरह से इनका रिलेशन चलता रहता है। तो अगर टाइम से इन्हें अपने प्लांट से दूर नहीं किया गया तो ये धीरे-धीरे करके हमारे प्लांट को ख़राब कर देते हैं। तो मैं शेयर करूँगी आज सिंपल से दो टिप्स जिससे आप अपने प्लांट पे से इन चींटियों को दूर रख सकते हैं। तो सबसे पहले इसके ऊपर जो चींटियाँ और थोड़े बहुत जो एफिड्स लगे हुए हैं हम उनको हटाएंगे। उसको हटाने के लिए हम बनाएंगे एक सिंपल सा सोप सॉल्यूशन, जिसके लिए आप किसी भी शैम्पू का या फिर जो डिश वॉश लिक्विड होता है उसके दो चम्मच ले लें और उसे एक लीटर पानी में अच्छे से घोल लें। क्योंकि ये वैसे तो केमिकल है इसलिए इसका रेगुलर आपने यूज़ नहीं करना है। अगर आपके प्लांट पे बहुत ज़्यादा एफिड्स हैं तो उसके लिए आप एक ऑर्गेनिक सॉल्यूशन बना सकते हैं, जिसकी मैंने वीडियो पहले भी अपलोड कर ली है, जिसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो अब इसका हम एक अच्छा सा स्प्रे करेंगे इसके ऊपर, जिससे सारी चींटियाँ भी मर जाएंगी और एफिड्स भी हट जाएंगे। इसको अच्छे से स्प्रे करने के बाद इसी सोप सॉल्यूशन से आप इसको अच्छे से वॉश भी कर लें। थोड़ा सा आपने स्प्रे बॉटल की नोज़ल आगे से लूज़ करनी है और इसका अच्छा सा प्रेशर बन जाता है पानी का, और इससे अच्छे से आप इसको प्लांट को वॉश कर लें। तो अब इस प्लांट में से चींटियाँ और एफिड्स पूरी तरह से हट चुके हैं, लेकिन अभी ये टेम्परेरी है, नेक्स्ट डे फिर से इस पर आना शुरू हो जाएंगे। तो हमें इसका एक परमानेंट सॉल्यूशन निकालना है। इसके लिए मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर ये लक्ष्मण रेखा। I think आप सभी को इसके बारे में ज़रूर पता होगा, क्योंकि ये पंद्रह से बीस साल पुरानी मेडिसिन है जो कि कॉकरोचेस के लिए यूज़ होती थी, पर आज उन पर इसका कोई असर नहीं होता है, लेकिन चींटियों के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। तो हमने इसका वैसे यूज़ करना है अपने प्लांट पर भी। तो अब इस प्लांट पर फिर से चींटियाँ ना आए, इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो गमले का राउंड पोर्शन होता है उस पर अच्छे से लक्ष्मण रेखा को लगा देंगे।
इससे चींटियाँ इस पे आना बंद हो जाएंगी। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो कि जहाँ पर आपने ये पॉट रखना है वहाँ पर फर्श पर चारों तरफ लक्ष्मण रेखा को लगा दें, इससे भी चींटियाँ आना बंद हो जाएंगी। लेकिन अगर चींटियों ने आपके गमले की मिट्टी के अंदर अपना घर बना रखा है तो उस कंडीशन में आपने क्या करना है कि गमले के चारों तरफ तो आपने लगाना है, लेकिन साथ ही इसके ड्रेनेज होल पर भी आपको इसको लगाना है, क्योंकि वहाँ पर ये चींटियाँ बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इकट्ठा रहती हैं। साथ ही आपने एक स्टोन लेना है और स्टोन पर इसको हल्का सा रब करना है और मिट्टी की ऊपरी सतह पर आपने इसको स्प्रिंकल करना है, लेकिन सिर्फ आपने एक ही बार करना है। एक ही बार करने से सिर्फ चींटियाँ ख़त्म होंगी। अगर बार-बार हम करेंगे तो हमारी मिट्टी के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो उनको नुकसान पहुंच सकता है, क्योंकि एक तरह से ये लक्ष्मण रेखा पॉइजन ही है। भले ये इतना ज़्यादा हार्श इसमें केमिकल नहीं मिला है, इतना ज़्यादा ये हमारे लिए हार्मफुल नहीं है, लेकिन फिर भी हमें बार-बार इसको मिट्टी में नहीं मिलाना है और साथ ही बच्चों से भी इसको दूर रखना है। ये प्लांट्स के लिए भी अच्छा है, इफ़ेक्टिव है चींटियों को हटाने के लिए। और साथ ही अगर आपके घर में भी कहीं से चींटियां निकल रही हैं तो आप उस जगह पर भी इसको लगा सकते हैं, वहाँ पर में से भी चींटियाँ फिर निकलना बंद हो जाएंगी।
तो अब आप देख सकते हैं कि इस वाले पॉट पर लक्ष्मण रेखा बिल्कुल साफ़ हो गई है क्योंकि बारिश का मौसम है, लेकिन इस पर अब चींटियाँ भी नहीं हैं, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि जब चींटियाँ इसे एक बार खाकर मर जाते हैं तो वो फिर बार-बार इस प्लांट पर नहीं आती हैं। इसके ड्रेनेज होल पर कम से कम डेढ़ महीने तक इसका अच्छे से असर रहेगा, तो तब तक बिल्कुल भी इसकी चींटियाँ आसपास नहीं आएंगी। और जो प्लांट्स है जिसके ऊपर भी चींटियाँ लगी हुई थी, जो चिली प्लांट था, उस पर भी अब आप देख सकते हैं कि चींटियाँ नहीं हैं। और ऐसे ही जो और भी प्लांट्स हैं उन पर भी अब चींटियाँ आना बंद हो गई हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आई होगी, तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही अपने वैल्यूएबल कमेंट्स भी ज़रूर शेयर करें। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीक फिर किसी नए यूज़फुल वीडियो के साथ। Till then bye bye and thank you for watching.